आज के इस video में हम बात करने वाले हैं IND versus SL, India versus Sri Lanka. India और Sri Lanka के बीच में जो है Asia Cup ODI का ये Super Four का Match होने वाला है। Dream11 team की प्रेडिक्शन करेंगे, आपको Dream11 team बना के दिखाएंगे, तो video को पूरा देख लेना मेरे भाई, बहुत अच्छी जो है video बनी है और इस video में आपको काफ़ी सारी जानकारी मिलेगी। गाइस डायरेक्टली Match के बारे में बात करते हैं। India versus Sri Lanka match number 10 है, Super Four का Match नंबर 4 है। ये Match 3 बजे से स्टार्ट होगा। R. Premadasa Stadium Colombo Sri Lanka के Venue पे Match होने वाला है। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ, बैटिंग को अच्छा सपोर्ट करती है ये पिच। आपने देखा होगा यहाँ पर जो लास्ट Match हुआ था इंडिया की टीम ने क्या ही जो है कमाल किया था, बहुत अच्छे जो है रन मारे थे। तो बैटिंग ट्रैक मान के चलना। और इंडिया की टीम ने यहाँ पर जो है 2 दिन लगातार खेला है, तो इससे आपको ये भी आइडिया लगेगा कि हाँ भाई इंडिया की टीम इस Venue को जो है अच्छे से जानती है। और गाइज अगर मैं बात करूँ तो स्पिनर्स को भी जो है यहाँ पर अच्छा एडवांटेज मिला। कुलदीप यादव को आपने देखा होगा कि 5 विकेट जो है लेकर गए पाकिस्तान के अगेंस्ट में, तो डेफिनेटली यहाँ पर जो है स्पिनर्स भी गेम में आते हैं। गाइज वैसे एक चीज़ और भी रहेगी कि श्री-, Sri Lanka टीम को हल्के में नहीं लेना है। हल्के में नहीं लेने का मतलब ये है कि Sri Lanka ने इस Venue पे काफ़ी सारे मैचेस खेले हैं। बाकी पिच रिपोर्ट तो भाई अप एंड डाउन होती है, जो ऑफिशियल पिच रिपोर्ट आएगी वो मैं ट्राई करूंगा कि आपको Telegram Channel पे शेयर कर दूं। और video को लाइक जरूर से कर दिया करो दोस्त, आपका एक लाइक चैनल को सपोर्ट करेगा, हमें मोटिवेशन मिलेगी, तो video को जरूर से लाइक किया करें। इस Venue पे अगर आप देखोगे टोटल 130 जो है ODI मैचेस हुए हैं। 76 बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, 54 बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। 243 रन एवरेज स्कोर है, 375 यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर है इंडिया का ही है, और लोएस्ट स्कोर अगर आप देखोगे तो 86 रन है। 21 बार यहाँ पर 200 से नीचे का स्कोर बना है, 200 से 250 के बीच में 51 बार, 250 से 299 के बीच में 36 बार और 300 से एबव यहाँ पर 22 बार जो है स्कोर बना है। Venue पर जो लास्ट 5 मैचेस खेले गए हैं उसका ब्रीफ स्कोर कार्ड हमने दे रखा है। 2023 में यहाँ पर 2 मैचेस हुए हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि भाई अफगानिस्तान की टीम की बॉलिंग काफ़ी अच्छी है, टोटल 8 विकेट उन्होंने गिराए और 10 विकेट जो है यहाँ पर अफगानिस्तान की टीम गिरे। इन दोनों ही मैचेस का अगर आपने एनालिसिस कर लिया तो आपको अच्छे अच्छे प्लेयर्स के बारे में पता चल जाएगा कि जो अच्छे प्लेयर्स हैं वो अच्छा खेलते हैं। हेड टू हेड की रिकॉर्ड की अगर बात की जाए तो इंडिया और Sri Lanka के बीच में टोटल जो है 165 ODI मैचेस हुए हैं। 96 बार इंडिया की टीम ने विन की, विन किया है, 57 बार जो है Sri Lanka की टीम ने विन किया है। लास्ट Match अगर हुआ था वो देखोगे तो 2023 में 15 जनवरी को हुआ था, जहां पर इंडिया की टीम ने भाई 317 रन से जो है Match विन किया हुआ है। तो ये चीज़ देख लो भाई, इंडिया ने काफ़ी बड़ा जो है रिकॉर्ड सेट किया हुआ है। और अगर आप देखोगे तो ये मैचेस जो है उसके पहले के हैं इंडिया और Sri Lanka के, तो वो भी आप यहाँ पर जो है पढ़ सकते हो। दोनों ही टीम की अगर मैं रिसेंट फॉर्म की बात करूं, Sri Lanka अपने ज़बरदस्त फॉर्म में है, लास्ट के पांचों Match जो है विन करके आ रही है, अच्छी अच्छी टीमों के अगेंस्ट में खेले हैं और उन्होंने जो है विन निकाला है। बाकी अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया भी ज़बरदस्त फॉर्म में है, बैक टू बैक जो है अपने मैचेस विन करके आ रही है।
लास्ट फाइव मैचेस इंडिया और जो है Sri Lanka दोनों के हमने दे रखे हैं। अब प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं। रोहित शर्मा के साथ में शुभमन गिल आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन पे विराट कोहली हैं, उसके बाद के एल राहुल हैं, ईशान किशन है, हार्दिक पांड्या है, रविंद्र जडेजा है, शार्दुल ठाकुर है, कुलदीप यादव है, जसप्रीत बुमराह है और यहाँ पे मोहम्मद सिराज है। इंडिया की यही प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। मुझे नहीं लगता कि टीम में कोई चेंजेस वगैरह देखने के लिए मिलेंगे, चेंजेस जो है नहीं देखने के लिए मिलने वाले हैं। Sri Lanka की प्लेइंग इलेवन की बात की जाए, पी निसाका के साथ में डिमुथ करुणारत्ने आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन पे कौशल मेंडिस हैं, उसके बाद सदीरा समर विक्रमा है, चरिता असलंका है, डीडी सिल्वा है, दसुन सनाका है, कुशन रंजीता है, महेश तीक्षणा है, पथिराना है और उसके बाद दिलशान मधुशंका है। तो ये Sri Lanka टीम की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल भी हमने लिखे हुए हैं, दोनों ही टीम के player playing eleven with batting order player role यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। अब प्लेयर की स्टैट्स की अगर बात की जाए रिसेंट फॉर्म की, लास्ट मैच में जो है दोनों ही ओपनर ने 50 प्लस की इनिंग्स खेली। उसके पहले भी अगर आप देखोगे दोनों ही प्लेयर्स ने जो है 50 प्लस की जो है इनिंग्स खेली। गाइज यहाँ पर हेड टू हेड के भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो, इनका वेन्यू पर भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। तो बहुत अच्छा जो है रिकॉर्ड्स है, सारे ही स्टैट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। के एल राहुल लास्ट मैच खेले थे 111 रन, विराट कोहली खेले थे 122 रन। इंडिया की बॉलिंग अगर देखी जाए तो कुलदीप यादव ने कमाल किया था, पाँच विकेट लेकर गए थे, एक विकेट शार्दुल ठाकुर, एक विकेट हार्दिक पांड्या, एक विकेट जसप्रीत बुमराह। ये जो है इंडिया टीम की बॉलिंग डिटेल्स है। अगर बात की जाए यहाँ पर Sri Lanka की तो पी निसाका लास्ट मैच में 40 रन, करुणारत्ने 18 रन पे आउट हुए, कौशल मेंडिस ने 50 किया, सदीरा समर विक्रमा ने 93 किया। तो इनकी टीम भी अगर आप देखोगे ओवरऑल मिला जुला परफॉर्मेंस कर रही है और अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, ये चीज़ आपको जो है ध्यान देनी चाहिए। इनकी लास्ट मैच की अगर बॉलिंग देखोगे, बॉलिंग से इन्होंने कमाल किया था। तीक्षणा तीन विकेट, तीन विकेट दसुन सनाका, तीन विकेट पथिराना, एक विकेट दुनित वेंगीले को मिला था। डीडी सिल्वा कम ओवर करा रहे हैं, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। सीबीसी के लिए बढ़िया ऑप्शन है लेकिन कम ओवर करा रहे हैं। दूसरी तरफ कुशन रंजीता सात ओवर कराए लेकिन जो है विकेटलेस रहे। अब टॉप पिक्स की अगर बात की जाए, टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन से रहेंगे? विराट कोहली, शुभमन गिल, रोहित शर्मा, कौशल मेंडिस, रविंद्र जडेजा, सदीरा समर विक्रम को ही जो है इंक्लूड कर लेना क्योंकि दो अच्छी इनिंग्स खेली है इस सीरीज में। उसके बाद तीक्षणा और पी निसाका, ये बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं। स्मॉल लीग की टीम में इन प्लेयर्स को जो है अपनी टीम में आप लेके जा सकते हो। स्मॉल लीग में अगर आप सीबीसी जा रहे हो, विराट कोहली, शुभमन गिल, रोहित शर्मा, कौशल मेंडिस, ये चार आपको बेस्ट ऑप्शंस मिलती है। स्मॉल लीग की टीम में इन प्लेयर को आप जो है स्मॉल लीग में सीबीसी कर सकते हो। अगर आप ग्रैंड लीग में जा रहे हो, रविंद्र जडेजा, सदीरा समर विक्रमा, महेश तीक्षणा, पी निसाका, ये चार आपको ग्रैंड लीग के लिए बहुत बढ़िया ऑप्शन मिलती है। ग्रैंड लीग की टीम में इन प्लेयर्स को जो है आप सीबीसी कर सकते हो। यहाँ पर इंडिया टीम की पूरी फुल स्कोर डिटेल और Sri Lanka टीम की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की स्कोर डिटेल शेयर करी है, तो यहाँ पर दोनों ही टीम की आप स्कोर डिटेल भी देख सकते हो। और गाइज ये है टेलीग्राम का चैनल, आप जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है Telegram Channel की लिंक मिलेगी। यहाँ पर आपको टॉस की information, playing eleven, Dream11 team, सभी चीज़ें जो है देखने के लिए मिल जाती हैं। और पच्चीस हज़ार रुपये का गिवअवे चल रहा है बैट बॉल इलेवन एप्लीकेशन पे, आप टॉप पे जाके जो है यहाँ पर काफ़ी सारी जो है प्रेडिक्शन कर सकते हो।
Dream11 की अपनी टीम रेडी कर लेते हैं। video काफ़ी शॉर्ट है गाइस, और यहाँ पर टीम रेडी कर लेते हैं अपनी स्मॉल लीग की, जो कि थ्री फोर मेंबर की रहने वाली है। विकेट कीपिंग सेक्शन से शुरुआत करेंगे, के एल राहुल, कौशल मेंडिस, ईशान किशन। अब देखो इंडिया का टॉप फोर में से तो दो प्लेयर चलने ही हैं। ईशान किशन की मुझे लगती है कि बैटिंग आने वाली है, मैं अपनी सेकंड टीम में जो है लेके जाऊंगा। अभी के लिए मैंने लोकेश राहुल और कौशल मेंडिस को लिया हुआ है। और यहाँ पर विराट कोहली, शुभमन गिल, रोहित शर्मा तीनों डायरेक्टली हमारी टीम में आएंगे। फिलहाल यहाँ के लिए मैंने चरिता असलंका को अपनी टीम में लिया है। आप चाहो तो सदीरा समर विक्रमा, डिमुथ करुणारत्ने या पीनिसाका, इनमें से किसी को आप लेके जा सकते हो। चरिता असलंका को भी यहाँ पर ड्रॉप करते हैं क्योंकि बॉलिंग ज़्यादा लेनी है। हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, डी डी सिल्वा, दसुन सनाका ये हमारी टीम में आएंगे। मैंने दुनित वेंगीले को भी लिया है, जसप्रीत बुमराह को लिया है अपनी टीम में। यहाँ पर दुनित वेंगीले को निकाल के मैं जो है सिराज के साथ में जाऊँगा। कुलदीप यादव को भी जो है आप ले सकते हो, मैं नहीं ले पाया हूँ। हार्दिक पांड्या मेरे कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टनसी की अगर मैं बात करूँ तो डी डी सिल्वा को जो है मैंने वाइस कैप्टनसी दी है। तो ये हमारी थ्री फोर मेंबर के लिए अभी टीम रेडी हुई है। आठ तीन का कॉम्बिनेशन है, आठ प्लेयर इंडिया के, तीन प्लेयर मैंने जो है यहाँ पे Sri Lanka के लिए हैं। लोकेश राहुल है, कौशल मेंडिस है, रोहित शर्मा है, विराट कोहली है, शुभमन गिल है, रोहित शर्मा है, दसुन सनाका है, डी डी सिल्वा है, हार्दिक पांड्या है, जसप्रीत बुमराह और सिराज। अगर इंडिया की पहले अगर बॉलिंग आती है, बैटिंग आती है ना, तो ये लगभग टीम रहने वाली है। बाकी फाइनल टीम क्या होगी वो मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा। इंडिया की पहले बैट अगर आई तो ये टीम रहेगी। मैं चार जो है टॉप ऑर्डर के प्लेयर को यहाँ पे लेके जाऊंगा, साथ ही साथ हार्दिक पांड्या और रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह और जो है सिराज, ये बॉलिंग से भी जो है मेरे पास रहने वाले हैं। कुछ ऐसी ही टीम लगभग बनेगी। देखते हैं फाइनल टीम क्या निकल के आ रही है। टॉस जो है कौन विन करेगा कमेंट में जरूर से बताना। video आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो video को लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहो, सपोर्ट करते रहो। मिलता हूँ आपको अगली video में।